तो नई पेंशन पच्चीस हजार रुपए होगी, जबकि पुरानी पेंशन आपको मिलती थी सिर्फ पांच हजार एक सौ अस्सी रुपए। इसमें तीन सौ तिरासी फीसदी बढ़त है।
पेंशन की बहाली वाले हर दिन अपने मुद्दे को लेकर गोलबंद होते जा रहे हैं। वे भी सरकार के भीतर काम करते हैं, उन्हें भी हिसाब किताब आता होगा, दिमाग लगाना आता होगा, तो क्या उन्हें अपनी हालत का अंदाजा नहीं हो पा रहा?
धन्यवाद।
EPS 95 पेंशन धारकों के लिए अभी अभी की बड़ी खुशखबरी, सरकार ने पेंशन को लेकर किए बड़े बदलाव, सभी पेंशन धारकों को जाना बेहद ही जरूरी। अगर आप भी एक EPS 95 पेंशन धारक है तो आपके लिए जानकारी बेहद ही काम की होने वाली, तो वीडियो अंत तक देखते रहिएगा। जैसा कि आप सभी की मांग है कि मिनिमम पेंशन को कम से कम बढ़ा करके सात हज़ार पाँच सौ रुपये को लागू किया जाए और साथ में फ्री मेडिकल सुविधा का लाभ मिले, हायर पेंशन का फायदा मिले। कुछ ऐसे भी पेंशनर्स थे जिसको शामिल नहीं किया गया था, उन्हें भी शामिल किया जाए। आप सभी की चार सूत्रीय मांगों को लेकर ईपीएफओ की तरफ से एक नोटिस जारी हो चुका है, जिसमें बताया गया कि जल्द ही आप सभी को ये लाभ है जो मिलेंगे, इसको लेकर ईपीएफओ काम कर रहा है। तो आपको बता दें कि जल्द इसमें आपको बड़ी राहत मिलने वाली है। सात हज़ार पाँच सौ रुपये की आपको मिनिमम पेंशन मिल सकती है। सीबीटी की ओर से एक बैठक में ये प्रस्ताव है जो तैयार किया गया है और ईपीएफओ को आदेश दिया गया है कि जल्द से जल्द ईपीएफओ अपने सब्सक्राइबर को अच्छा फायदा मिले, यानी कि उनको अच्छा फायदा दे। तो आपको बता दें कि आपकी पेंशन को लेकर अब तक ये बड़ी अपडेट आ रही है कि ईपीएफओ आपकी पेंशन बढ़ाने को लेकर काम कर रहा है। आपको बता दें इस तरह की सोशल मीडिया के अंदर में बड़ी जानकारी सामने आ रही है।